तो ये मैंने कपड़ा ले लिया है घागरे के लिए तो मैं पहले बेल्ट निकाल देती हूँ 9 इंच का तो यहाँ पे मैंने 9 इंच का बेल्ट निकाल दिया है और इसकी लेंथ मैंने पूरी रखती है जहां से मैंने कट किया वा था और ये कपड़े को मैं 4 बार फोल्ड कर द कवा तक एक भाग में आपको केंग का प्लेट लेना होते हैา और प्लेट अपको इस तरह से लेने आपको मेज़े लेंद देख रही हूँ तो इसकी 40 इंच लेंद है तो मैं इसका एक भग में जोहाँ पर मेरा कट लगा है वहाँ तक मुझे 10 इंच तक आना चाहिए तो मैं पहले डाइक लेती हूँ आग गया है मेरा और कई एक्स्ट्रा हो जाएगा तो फिर हमें नुक्सान हो जाएगा वापस से खोलना पड़ेगा प्लेट और कभी कभी हो भी जाता है मेरे साथ भी होता है तो मैं वापस से खोल के इसको करती हूँ ऐसा नहीं होता है सबके भी होते हैं कभी उपर नीचे तो हमें वापस से तो मैं देख रही हूँ यहां पर जैसे मेरा इस तरह से नापो के तो कम मतलब बाइचेंस कम होगा आपका प्लेट में मतलब कम पढ़ना कपडा जैसे पूरा होता है और जहां पर आपको प्लेट के नीच्छ कपड़ा ज्यादा आ रहा है तो आपको पता भी चल जाएगा कि यहां पर नीचे आ रहा है यहां पर कम आया है कपड़ा तो अब की बर मैं और कम लेना नीचे कपड़ा जो दबाते हैं वह कम दबाऊंगी जिससे मेरा बराबर हो जाएगा और आपने अब तर दिखिए like और share करना ना पूले प्लेट तो आपको सभी इसी तरह से लेने कपड़े को आपको जादा कपड़ा उत में नीचे जाधा जाता है उपर तो आपको जितना लेना है उसी इसफ़चर मेजर टेप से नापके लेना है तो यहां पर मेरा सब नापके में ले रही हूँ और देखते क्या यह मेरा पूरे घागरे में प्लेट बराबर होते हैं या खोलने की जरूत पड़ती है तो वे बात में पूरा होने के बाद पता चल जाएगा यहां पर देख सेंसे सारे के सारे प्लेट ले रही हूँ नीचे कपड़ा आपको एक्स्ट्रा कपड़ा होता है आपको जादा दबाना होता है कम होता है तो कम दबाना है अब भी हम यहां पर नाप लेंगे यहां पर तो बराबर हुआ ग्यरा इंच और इस तरह से आपको पीनारी से थोड़ी थोड़ी पांच जितनी सीला ही लेनी है दोनुस साइट जहां पर आपको बेल्ट लगाना है वहां पर जहां से गागरे को एक साथ मतलब जोड़ देंगी वहां तक आपको लगाना है अभी हमें बेल्ट को इसी तरह से सिलना है जो बेल्ट डबल लगाना है तो मैं इस तरह से दोनों बेल्टों को जॉइंट कर रही हूं मैंने डबल निकाला था आप सिंगल भी लगा सकते हैं लेकिन डबल लगाने से आपका अच्छा रहे था कपड़ा और इस तरह से मैं इसके उपर वापस फोल्डिंग कर रही हूं आप चाहो तो डबल भी निकाल सकते हो मेरा तो नीच्छे से कपड़ा निकल गया था इसलिए मैंने डबल बैल्ड नहीं निकाला है ज्यादा कपड़ा होगा तो आप निकल सकते हो नहीं तो आपका गेरे में कम पड़ेगा जहाँ पर मेरा कम कट रहा था कपड़ा वापर मैं जॉइंट कर रही हूं जो नीच्छे से निकला था वो कपड़ा कम था तो यहाँ पर मुझे जॉइंट करना हो रहा है इस तरह से मैं बुरा जॉइंट कटूंगे और यह हमारा प्याल्ट इस तरह से बनके रेडी हो जाएगा के विधो जॉइंट वाला कपड़ा रहता है वो अंदर की साइट रखना है बार नहीं देखना चाईए यहाँ पर अंदर की तरब मेरा जॉइंट वाला कपड़ा और इस दर मापस में इसकी पर में चेला ही कर दोंगी गाग्रे का जो आपने प्लेट बरे उसको उल्टा रखना है और उसके ऋपर जो बेल्ट ऊते हैं उस वह उल्टा हिए राकना है सिद्ध लखना है स्पाइड और इसी थरह से आपको पूरी मैं लेते जाना है और नीचे का कपड़ा आपके बेल्ट में ना आ जाए आपको उस बाद का ध्यान रहना है देना है उसी तरह से आपको सीलाई लेना है और यहां पर एक्षटरा कपड़ा में कट कर देती हो और फिर यहां से वापस से इसे फोल्ड कर देती हूँ जातक बुझे बेल्ट को आपको इसी तरह से उपर लगाना है यहां पर थोड़ा मेरा आ गया थो सीलाई में तो मैंने उसको निकाल दिया जहां पर आपके मतलब कपड़ा आ गया है तो उसे अपको इस तरह से निकालना होता है हूप या सुई से यहां पर बीच में मेरी कलासे चल रही है तो मैं उनको भी बताते जा रही है उपने वीडियो के साथ थोड़ा दिश्टोब हो रहा है इस तरह से आपको पूरी सीला ही लेनी है और बहुत ही आसाने से बेल्ट लग जाएगा और बेल्ट में बिल्कुल गूज गूज नहीं आएगी बेल्ट आपको एकदम सीधा निकलना है तो गूज नहीं आएगी तीर्चा निकलेका तो पूज जरूर आएगी आप पोसिस करें बेल्ट को सीधा कटिंग करें यहां पर देख सकते हो मेरा यह बेल्ट बंद के रेडी हो चुका है और इसके प्लेट भी बराबर हुए मुझे वापस से दुबरा खुलना नहीं पड़ा और यह देख सकते हो अभी मैं इसके मेजरमेंट कर लेती हूँ मेरा अब देख सकते हो और अब नीच्छे की पृणลेह लेनी है पूर आने तो अभी हमाइं नीचे की पती फोल्ड करनी है तो मैंने वहापे चाबे कट लगाया थे उससे में लेते जारी और प्रटी को फोल्ड करुr तो जितनी हो 5 इंच की हो 6 इंच की हो मेज़े टेप से नाबते जाओ और पती को फोल्ड करते जाओ आपको इसी तरह से प्रको फॉल्ड करने होती है यहाओ देख सकते हूं मैं इसी तरह से नापर हूं और पटि फॉर्ड कर रहे हूं और यह बाद आसने से पटी फॉल्ड हो जाती है और गूज भी नहीं आती है आपको ज्यादा पटी पसंदें तो ज्यादा नहीं तो आप उस में से जो आपका कपड़ा है तो नीचे का कपड़ा आपको पहले निकाल देना है फिर आपको प्लेट उपर की तरब से भढ़ना होता है तो वहां से आपको पटी फोल्ड करने में आसा ही हो जाएगी एक बार में बठी फोल्ड हो जागी नहीं तो दो बार सीलाई लेनी पड़ेगी धागा निकलने के इसाथ से आपको इसी तरह से पुरा निशन लगाती जाओ और सीलाई करनी है यह मैंने वीडियो बहुत धीरे बताया है क्योंकि आपको समझ में आ जाए लगती है नहीं तो मैं फास्ट वीडियो बनाती हूं लेकिन इसमें मैंने बहुत स्लोली बनाया है इंटम स्टेप स्टेप समझाया है सेनल को सब्सक्राइब करना ना भूले क्योंकि वीडियो बनाने के लिए बहुत मेनत लगती है इसलिए आप सस्क्राइब करोगे तो हमें हीमत मिलती है आगे बनाने के लिए वीडियो तो इसी तरह से आपको मेजर टेप से नापते रहना है और यहां से जितना आपका माहा पर उसके सबसे आपको पटी को फोल्ड करना होता है तो यहां पर मेरी पटी जहां तक मेरा निसान तवातक हो चुपी है कट लगाया दवातक अभी मुझे वापस से इसको जो साइट का किनारी उसको एक साथ करना है तो मैंने दोनों भागों को ले लिया और उसको जोइंट में लगा देती हूं दोनों साइट जिससे गागरा बुरा बंद हो जाएगा जो बैल्ट के दोनों जोइंट है वहां तक आपको गागरे के दोनों पलू को लेकर इस तरह से जोइंट करने होते हैं और जहांपे बैल्ट लगा है वहां से आपको पांच इंस नीचे तक आपको सिलाई लेनी है बैल्ट से लेकिन